Hi friends, this is Zeerox and आज हम लोग बात करेंगे कि आप लोग के पास क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ है, अर्ली रहने का क्या फ़ायदा होगा आपका web 3 में या web 3 गेमिंग और should I call N F T gaming, जो भी है समझ लो, बस तुम संभाल लेना लेके, ठीक है। तो अभी अपन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं। बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ है, अर्निंग अपॉर्चुनिटी, ग्रोथ अपॉर्चुनिटी, बहुत सारी चीज़ें हैं। जो चीज़ें लोग वेब 2 में कर रहे हैं वो web 3 में कोई नहीं कर रहा। और अभी गेम्स भी एकदम अर्ली स्टेजेस पे हैं, कोई कुछ बता नहीं रहा, कोई कुछ शुरू नहीं कर रहा। तो अगर हम शुरू करते हैं तो हमें ऑफकोर्स अर्ली रहने का बेनिफिट रहेगा ही। कॉज मॉर्टल, स्काउट, ये सब जो वेब 2 के अभी बड़े नाम दिख रहे हैं, मोस्ट ऑफ देम वो अर्ली। डायनामो हो गए, ये लोग, ये लोग बहुत अर्ली थे, तो इसके लिए लोग इनको जानते हैं, अभी भी जानते हैं, अभी भी उनका क्रेज़ नहीं गया। अगर कहीं से मॉर्टल गुजर रहा है तो भाई अलग ही पागलपंती हो जाती है लोगों में। फिर इसमें अर्ली है रहने का फ़ायदा तो मैं बोल ही चुका हूँ बहुत बार कि भाई अर्निंग्स अच्छी मिलती हैं, टोकन्स वोकन्स मिल जाते हैं। कंटेंट क्रिएटर्स के लिए क्या-क्या चीज़ें हैं, कंटेंट क्रिएटर्स के लिए बहुत सारी चीज़ें, बहुत मतलब बहुत सारी, हद से ज़्यादा चीज़ें हैं। अब मैं बताता हूँ एग्जैक्टली क्या-क्या चीज़ें हैं कंटेंट क्रिएटर्स के लिए। आपको अर्ली प्रोग्राम्स मिल जाते हैं, मतलब आपको अर्ली गेम्स मिल जाते हैं, आप बेटा टेस्टिंग करके आप बेटा कंटेंट क्रिएट कर सकते हो। आपको अर्ली माइनिंग फैसिलिटीज़ दे देते हैं ये लोग कि जाओ भाई तुम अपने खुद के एनएफटी बना बना लो, कुछ ना कुछ करना ही है तुम्हें बस। <clears throat> वो चीज़ अर्न करने के लिए तुम्हारे पास नंबर्स भी नहीं दिखाने तुम्हें, जस्ट कॉज तुम अर्ली हो तो मे बी web 3 तुम्हारा ब्रेक थ्रू रहे। तो इसके लिए लोग ज़्यादा कुछ उसमें दिक्कत होती नहीं है कंटेंट क्रिएटर प्रोग्राम्स मिलने के लिए। खाली आपका पीसी लैपटॉप सपोर्ट करना चाहिए उन सब चीज़ों को, बाकी कुछ I don't guess की दिक्कत होती है। एम्बेसडर प्रोग्राम्स बन सकते हैं, अगर कोई ई स्पोर्ट्स ऑर्गेनाइजेशन है वेब 2 में, उनको अगर ट्रांजिशन करना है तो उनको ईजिली एम्बेसडर प्रोग्राम्स दे देते हैं, ज़्यादा काम वाम भी नहीं रहता और पैसे भी आते रहते हैं यार, तुम लोग को टोकन्स आते रहते हैं या U S D, U S D T किसी में भी पेमेंट आ जाता है। अब वो सब तो हो गया, तुम्हें अर्ली स्टेजेस पे मिंट भी हो जाते हैं भाई, अलग-अलग चीज़ें तुरंत मिल जाती है तुम लोग को। लाइक अगर तुम बहुत शुरू से हो किसी गेम के साथ, तो अगर उनका N F T, first time sale पे जा रहा है, वाइट लिस्ट हो रहा है या मिंट हो रहा है, तो सबसे पहले बहुत जल्दी तुमको मिल जाता है यार, उसमें कोई दिक्कत नहीं होती तुम्हें वो मिलने के लिए। अब गाइज आते हैं इस टॉपिक पे, सेज। मैं जर्सी भी पहन के आया हूँ, इधर इंडिया का लोगो, इधर सेज का लोगो, भाई Zeerox Zeerox. तो अब अपन आते हैं सेज के बारे में। सेज क्या है? सेज एक गिल्ड है। गिल्ड एज इन समझ लो ई स्पोर्ट्स ऑर्गेनाइजेशन web 3 का, ऐसा अपन बोल सकते हैं।
तो अब हम लोग बात करेंगे सेज क्या क्या प्रोवाइड करता है यार। चलो तुमने बता दिया कि अर्ली है, ये है, वो है, बहुत कुछ चीज़ें मिल जाएंगी, सब कुछ हो जाएगा, बट हम यहाँ पे तुम्हें कोई स्टार्टिंग पॉइंट नहीं मिल रहा है यार। तुम लोग सोच रहे हो कि भाई अब स्टार्टिंग पॉइंट कहाँ से मिलेगा, स्टार्टिंग पॉइंट ढूंढ रहे हैं यार, शिट, स्टार्टिंग पॉइंट कहाँ, शुरू कहाँ से करें। तो अब मैं बताता हूँ शुरू कहाँ से करोगे तुम लोग। सेज आ जाओ, कुछ मत करो, सेज आ जाओ। हम लोग तुम्हें स्कॉलरशिप्स प्रोवाइड करते हैं। हमारी रिसर्च टीम है यार, हमारी अपनी खुद की सेज वालों की एक रिसर्च टीम है जो अलग-अलग गेम्स पे रिसर्च करती है और फिर बताती है कि हाँ भाई ये प्रोजेक्ट खेलने लायक है या ये प्रोजेक्ट अच्छा है या ये प्रोजेक्ट समथिंग लाइक that, वैसी बातें करते हैं भाई हम लोग। फिर हमारे पास अपनी पूरी बड़ी-बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ तो आती ही रहती हैं कि कुछ भी मिल जाए भाई। ट्रेडर्स का जैसे मेरे को सीज के थ्रू ही मिला था या उन लोग से ही पता चला था कि हाँ भाई ट्रेडर्स वेडर्स आ गया है। फिर अपना web 3 का पूरा एक मैनेजमेंट टीम है, तो आपको मैनेज करके इन सब चीज़ों में बहुत तगड़ा हेल्प मिल जाता है भाई, अर्ली रहोगे तो बहुत मतलब बहुत ज़्यादा ही तगड़ा हेल्प मिल जाता है। फिर हमारी कंटेंट क्रिएटर्स की खुद की एक टीम है, कंटेंट क्रिएटर्स प्रोग्राम्स भी प्रोवाइड कर देते हैं हम लोग। तो कैसे सेज है ना, मेरे को भी बहुत सारे कंटेंट क्रिएटर्स वही मिले और मैं भी खुद सेज का एक कंटेंट क्रिएटर हूँ, मैं मैनेजर भी हूँ उनका। फिर अपन स्कॉलर लर्निंग प्रोग्राम्स देते हैं भाई, बहुत सारी स्कॉलर लर्निंग प्रोग्राम्स आती हैं। स्कॉलर लर्निंग प्रोग्राम किस आ, क्या चीज़ है? स्कॉलर लर्निंग प्रोग्राम मैं आपको बेसिक वन शॉट में छोटा सा मैं बता देता हूँ कि कुछ गेम्स को खेलने के लिए आपको एनएफटी लगती है, राइट? तो वो एनएफटी आप अफोर्ड नहीं कर सकते मे बी, या web 3 है, नया कॉन्सेप्ट है, कौन अफोर्ड करे कि या कौन ख़रीदे एनएफटी भाई, पैसे डूब गए तो, है ना। कुछ कुछ लोगों का होता है कि भाई पैसे डूब गए तो, तो वो एनएफटी जो आपको गेम खेलने के लिए चाहिए वो हम लोग प्रोवाइड करेंगे। फिर एक कट रहता है, कुछ रेशियो में डिवाइड हो जाता है, पे आउट जो गेम से मिलता है वो डिवाइड हो जाता है और वो प्लेयर और ऑग में डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। उसके बाद हम लोग प्रोफेशनल इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियोज देते हैं। फिर हमारी प्रोफेशनल ट्रेडिंग टीम है जो ट्रेडिंग वेडिंग भी करती है। अगर आपको आगे जाके ट्रेडिंग वेडिंग सीखना है तो हम लोग वो भी सिखा देते हैं। और अभी जो मैंने बोला था कि हम लोग इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो प्रोफेशनल तरीके से निकालते हैं, मतलब भाई हम लोग इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट किसी को करना है ना तो बता दो, your money is safe here. वैसा वाला सीन तो एग्जैक्टली नहीं है, बिकॉज इन्वेस्टिंग में कभी ना कभी कहीं ना कहीं रिस्क रहता ही है, तो ऐसा नहीं हो कि भाई पैसे डुबा दिए तुम लोगों ने। बट या हम लोग सेफ और अच्छा आउटपुट के साथ देते हैं कि हाँ भाई सही रहेगा ये इन्वेस्टमेंट, इस प्रोजेक्ट में आपको इन्वेस्ट करना चाहिए, इस प्रोजेक्ट में नहीं करना चाहिए, क्या चलेगा क्या नहीं चलेगा, वो सब चीज़ें हम लोग खुद ढूंढ के खुद पहले रिसर्च करके फिर हम लोग लोगों को बताते हैं। तो अगर आप लोग को इंटरेस्ट हो सेज ज्वाइन करने के लिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। ऑल्सो मैं और एक चीज़ कहूँगा, web three में लोग सोच रहे हैं अभी आ जाएँगे भाई पैसे के लिए, पैसे मिल जाएँगे बस हो जाएगा। नहीं होता भाई वैसे। और अगर आप पैसे के लिए आ रहे हो ना web 3 में, मत आओ, कहीं और ग्राइंड कर लो, पार्ट टाइम जॉब कर लो भाई, बेटर रहेगा। बिकॉज अगर आप पैसे के लिए किसी चीज़ को कर रहे हो ना, आप एक एक्सटेंट तक ही करोगे, पैसा देना बंद करेगा, आप नहीं करोगे। और अगर आप गेम भी पैसे के लिए खेलते हो ना, आप असली गेमर नहीं हो भाई। अनटिल अनलेस आपको गेम खेलने में फ़न नहीं आता, वो वो मज़ा नहीं आता, तो फिर you are not a gamer, you are just businessman या you are just a employee. बाकी I see you in the next one, till then take care, bye bye. Like share subscribe करना मत भूलना। Bye bye.